जब पीएसएल चल रहा था तो एक एजेंडा पूरे लोग कराची मीडिया माफिया लगातार आजमा रहे थे, आगे कर रहे थे कि ये कि रिजवान को हटा के Azam Khan ko wicketkeeping का मौका दो। रिजवान से कई लाख गुना बेहतर आजम खान है, ये मेरा नहीं बल्कि कराची मीडिया माफिया का कहना था। आज उसी कराची मीडिया माफिया के गाल पर जोरदार तमाचा लगा है, क्योंकि बल्लेबाजी तो छोड़िए भाई साहब से wicketkeeping तक नहीं हो पा रही है, बॉल तक नहीं पकड़े जा रहे हैं और कैच तो ऐसे छोड़ रहे हैं जैसे हाथ में इन्होंने मेहंदी लगा रखी हो। आजम खान आज एक रन बनाकर आउट हुए, चार गेंदों का सामना किया। मैं ये नहीं कह रहा कि इनको जल्दी ही टीम से बाहर कर दो, लेकिन wicketkeeping स्किल्स तो भाई साहब होना चाहिए। आप आखिरी के ओवर्स में भी आपसे बॉल नहीं पकड़े जा रहे हैं तो क्या आप मछली मारेंगे? आ? आजम खान बल्लेबाजी छोड़िए आप, आपसे wicketkeeping भी नहीं हो रहा है। और ऐसे प्लेयर को पाकिस्तान की कराची मीडिया माफिया जो लगातार एजेंडा चलाते रहे वो उनको बैक कर रहे थे। इनको सलीके से पहले अपना वजन घटाना चाहिए और पहले वजन पर काम करना चाहिए। wicketkeeping भी छोड़े, बल्लेबाजी भी छोड़े, पहले वजन पे काम करें आप। और जब आप सिक्स पैक आप बना लोगे या पूरी तरह से फिट होकर आप जब यो यो टेस्ट पास कर लोगे तब जाके आप पाकिस्तान की टीम में आए। इतनी घटिया रनिंग बिटवीन द विकेट, इतनी ज्यादा घटिया wicketkeeping आज तक मैंने क्रिकेट इतिहास में कभी नहीं देखी है जो आजम खान ने बीते दो मैचों में दिखा दी है। तो मुझे तो लगता है कि इस आजम खान को जो है फिलहाल आराम दीजिए और बोलिए कि इनको जो है खान पान थोड़ा सा कम करें। मुझे लगता है कि इफ्तार में ज्यादा ही कुछ खा लेते हैं, उसी का असर रहता है कि इनसे मैदान पर भागा नहीं जाता है। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद। अगर आप मेरी बातों से सहमत हैं तो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, जो करना है कीजिए, लेकिन आजम खान को अगले मैच में हम देखना नहीं चाहते हैं।